नवसृजन के निमित्त महाकाल की तैयारी। ऑडियो थ्री। अन्याय करने और सहने वाले दोनों ही पातकी माने गए हैं। अनीतिपूर्वक प्राणहरण करने वाला और अन्याय के सामने सिर झुका देने वाला समान रूप से पाप का भागीदार माना गया है। साथ ही वह भी पाप का भागीदार होता है जो सब समझते हुए भी दूर से देखता रहता है, प्रतिरोध का प्रयास नहीं करता। भगवान तीनों पर ही नाराज़ होते हैं। बिगड़ते को बिगड़ने देना यह मूक दर्शकों का व गैर जिम्मेदारों का काम है। भगवान ऐसे नहीं है। लोग भले ही बिगाड़ करते हों, पर भगवान अंततः सबको संभाल लेते हैं। बूढ़ा होने पर शरीर मर जाता है, घर वाले कुटुंबी उसे जला देते हैं, पर भगवान उसे नया जन्म देता है और फिर उसे हँसते और फिर उसे हंसने खेलने की स्थिति में पहुँचा देता है। पिछले दिनों बिगाड़ बहुत हुआ, प्रताड़ना का समय बीत चुका है। जो शेष रहा है वह सन 1990 से लेकर 2000 के बीच 10 वर्षों में बीत जाएगा। इन 10 वर्षों में महाकाल की दोहरी भूमिका संपन्न होगी। प्रसव जैसी स्थिति होगी। प्रसव काल में एक ओर जहाँ प्रसूता को असह्य कष्ट सहना पड़ता है, वहाँ दूसरी ओर संतान प्राप्ति की सुंदर संभावना भी मन ही मन पुलकन उत्पन्न करती रहती है। युग संधि के ये दस वर्ष ठीक ऐसे ही दोहरी भूमिकाओं से भरे हुए हैं। पिछले 2000 वर्षों में जो अनीति चलती रही है, उसकी प्रताड़ना स्वरूप अनेक कठिनाइयाँ भी इन्हीं दिनों व्यक्ति के जीवन में, समाज की व्यवस्था में तथा प्रकृति के अवांछनीय माहौल में दृष्टिगोचर होती रहेंगी। लोग अनुभव करेंगे कि पिछले दिनों जो अनुचित बरता गया है उसका समुचित दंड मिल रहा है और सिद्ध किया जा रहा है कि भविष्य में ऐसी भूलें नहीं बरती जानी चाहिए। मनुष्य आपस में धोखेबाजी कर सकता है, पर सृष्टा के नियम विधान को झुटलाया नहीं जा सकता। सृष्टा की आँखों में धूल झोंकना भी किसी के लिए संभव नहीं है। जैसी करनी वैसी भरनी का उपक्रम सदा से चलता रहा है और सदा चलता भी रहेगा। इन दिनों की कठिनाइयों को इसी दृष्टि से देखा जाना चाहिए। साथ ही यह भी स्मरण रखने योग्य है कि माता एक आँख जहाँ सुधार के लिए टेढ़ी रखती है, वहाँ उसकी दूसरी आँख में दुलार भी भरा रहता है। उसकी प्रताड़ना में भी यही हित कामना रहती है कि सुधरा हुआ बालक अगले दिनों गलतियाँ न करे और सीधे रास्ते को अपनाते हुए सुख सुविधा भरा जीवन जिए। वर्तमान युग संधि काल इस दोहरी प्रक्रिया का सम्मिश्रण है। अगले दिनों सुंदर संभावनाएँ भी अवतरित हो रही है।
युग संधि के इन वर्तमान वर्षों में ऐसा माहौल बन रहा है जिसमें मनुष्य शांति और सौजन्य के मार्ग पर चलना सीखे, कर्मफल की सुनिश्चित प्रक्रिया से अवगत हो और वह करे जो करना चाहिए, उस राह पर चले जिस पर कि बुद्धिमान को चलना चाहिए। बुद्धिसंगत प्रतिपादनों की स्वीकृति। साधारणतः जख्म भरने में देर लगती है, पर जब डॉक्टर खून बंद करने की जल्दी में होते हैं तो टाके लगाकर रक्तस्राव को जल्दी ही बंद भी कर देते हैं। गत 2000 वर्षों की निकृष्टता को ठीक करने में भी इसी प्रकार कम समय लगना चाहिए। नियंता की विशेष व्यवस्था यह भी एक चमत्कार है कि कम समय में घाव सिए और ठीक किए जा रहे हैं। 21वीं शताब्दी ऐसे ही चमत्कारों से भरी है जिसमें देर तक भोगे जाने योग्य दंड की जगह उनकी चिन्ह पूजा करके ही किसी प्रकार सुधार कर देने का सुयोग बन गया है। हजारों वर्षों से बरती जा रही है अनीतियों को कम समय में सुधारने का अवसर मिल रहा है और उद्दंडों को वांछित दंड देने की अपेक्षा केवल डरा धमकाकर ही सही रास्ते पर चलाने का प्रबंध बन पड़ रहा है। जब मनुष्य उल्टा सोचता और उल्टा करता है तो उसके प्रतिफल भी भयानक ही होते हैं, पर जब यथार्थता को पहचान तथा अपना लिया जाता है तो बड़ी गलती भी थोड़ी ही देर में समझ में आ जाती है और उसका समाधान भी जल्दी ही हो जाता है। बीसवीं सदी का अंत ऐसा ही है जिसमें समझदारी तेजी से वापस लौट रही है और सुधार के उपक्रम भी तेजी से बन रहे हैं। जो गलती लंबे समय से चल रही है और आए दिन एक के बाद दूसरा त्रास उपस्थित कर रही है, वह इतनी जल्दी सुधर भी सकती है, इसकी आशा कम ही की जाती थी। पर सुयोग इसी को कहते हैं कि समझदारी को जल्दी ही अपना लिया गया और गलती में समय रहते सुधार कर लिया गया। बोया हुआ बीज ही कुछ समय में अंकुर बनकर फूटता है और बिना आवश्यक खाद पानी लगाए वह पौधा और फिर पेड़ बन जाता है। सद्बुद्धि का उद्भव और उपक्रम भी ऐसा ही है कि समझदारी लौट पड़ने पर कठिन दिखने वाली समस्याएं कम समय में सुलझ जाती हैं। दुर्बुद्धि ही दुष्परिणाम उत्पन्न करती है, पर जब वह उलटकर सद्बुद्धि के रूप में बदल जाती है तो फिर परिस्थितियां सुधरने में भी देर नहीं लगती। लगता है एक शताब्दी में ही उतना सुधार हो जाएगा जितना कि सामान्य गणित क्रम में कई शताब्दियों में होना चाहिए था। समझ में न आने पर कोई गुत्थी हल होने में बहुत समय ले सकती है, पर जब भूल का पता लग जाता है तो उसका हल निकालने में देर नहीं लगती।
इस दृष्टि से 21वीं सदी को सुधार की शताब्दी के नाम से जाना गया है। उल्टी समझ हज़ार समस्याओं का एक कारण है। लोगों ने समझ लिया है कि भलमनसाहत की रीति नीति ही उचित है और उसको अपनाने में शांतिपूर्वक रहा जा सकता है। इन दिनों एक हवा चली है कि हर आदमी यह सोचने लगा है कि दुर्बुद्धि का परित्याग किया जाए, दुष्टता से हाथ खींचे जाए और रीति नीति ऐसी अपनाई जाए जैसी कि सज्जनों को शोभा देती है। नीति पूर्वक किया गया थोड़ा उपार्जन भी सुख के पर्याप्त साधन जुटा देता है, जबकि अनीति पूर्वक पाया गया विपुल वैभव भी संकटों पर संकट खड़े करता जाता है। इन दिनों जहाँ भी सुना जाए, भलमनसाहत की रीति नीति ही चर्चा का विषय बन रही है। उदाहरण के लिए शांति कुंज में उभर रहा छोटा प्रवाह भी देखा जा सकता है। यहाँ नवयुग के अनुरूप प्रशिक्षण की ऐसी व्यवस्था बनी है, जैसी कि साधारण रीति में विपुल धनशक्ति लगाने एवं विशाल योजनाएँ बनाने पर भी बन पड़नी संभव नहीं थी। छोटे निर्माण भी ढेरों शक्ति एवं ढेरों साधन चाहते हैं, जबकि शांति कुंज के छोटे आश्रम में 2000 व्यक्तियों का नियमित नवयुग प्रशिक्षण चल पड़ा है। अभी जहाँ भी विद्यालय चलते हैं, उन सभी में छात्रों को अपना भोजन व्यय स्वयं वहन करना पड़ता है, जबकि शांतिकुंज में 2000 शिक्षार्थी आश्रम में ही नियमित रूप से निःशुल्क भोजन प्राप्त कर रहे हैं। यह प्रबंध इसीलिए किया गया है कि गरीब अमीर के बीच किसी प्रकार का भेदभाव न रहे। किसी निर्धन को यह शिकायत न करनी पड़े कि हमारे पास भोजन व्यय होता तो हमें भी ऐसी बहुमूल्य शिक्षा से वंचित क्यों रहना पड़ता। प्रशिक्षण प्रायः वाणी मात्र से चलता है, उससे जानकारी भर मिलती है जो कानों के रास्ते मस्तिष्क तक पहुँचती है। कई बार वह इस कान में प्रवेश करके उस कान से बाहर निकल जाती है, पर शांति कुंज में पाँच दिन जैसे स्वल्प समय में जो कहा, सुना और बताया जाता है, उसमें असाधारण प्राण जुड़ा होता है। इसीलिए वह इतना प्राणवान होता है कि चिरकाल के लिए अंतराल में अपना स्थान बना लेता है और व्यावहारिक जीवन में क्रियाकलाप बनकर अपने स्थायित्व का परिचय देता रहता है। धार्मिक और आध्यात्मिक वक्ताओं और श्रोताओं की आजकल कमी नहीं। जहाँ थोड़ा अधिक आकर्षण होता है, वहाँ बड़ी संख्या में लोग एकत्रित होते हैं, पर वाणी का रस लेने के अतिरिक्त ऐसा कुछ हाथ नहीं लगता जिसे साथ लेकर जा सके और जो जीवन धारा में व्यावहारिक बनकर स्थिर रह सके।
अनीति और स्वार्थपरता तो लोगों को सुहाती भी है और मन की गहराई तक जम भी जाती है, पर ऐसा कदाचित ही कहीं देखा जाता है कि कुछ समय का वैचारिक आदान प्रदान उच्च स्तरीय होते हुए भी अपना स्थान बना सके और जड़ जमा सके। शांति कुंज का मार्गदर्शन ऐसा ही है, जो मात्र पाँच दिन के सत्संग से पाँच वर्ष की साधना जितना प्रभाव छोड़ जाता है। साथ ही यह भी सिद्ध करता है कि सार्थक प्रशिक्षण में कितनी गहराई और ऊंचाई होनी चाहिए। घिसी पिटी रटी रटाई व सुनी सुनाई बातों को सुनने, समझने में लोगों को देर नहीं लगती। इन सब में कोई विरोध का झंझट भी नहीं होता। समझने में मस्तिष्क पर दबाव भी नहीं पड़ता, किंतु समय के साथ चलने वाले युगधर्म में ऐसी अनेक बातों का सम्मिश्रण होता है, जिनमें नवीनता भी रहती है और जो विवादास्पद भी समझी जाती है। उन्हें स्वीकारने और हृदयंगम करने में बुद्धि पर दबाव भी बहुत अधिक पड़ता है, इसीलिए देखा गया है कि लोग घिसी पिटी बातों को ही सहजतः समझते और स्वीकारते रहे हैं, पर जिनमें तर्क, तथ्य, प्रमाण और उदाहरणों की भरमार होने पर भी पूर्वाग्रहों के साथ संगति नहीं बैठती, उनके प्रति असहमति ही व्यक्त करते रहते हैं। ऐसा अब तक कम ही हुआ है कि समय की पुकार और युगधर्म को लोगों ने बिना किसी ननुनच के, बिना विवाद झंझट किए स्वीकार कर लिया हो। पर शांति कुंज के प्रतिपादन और परामर्श ऐसे ही देखे गए हैं जिनके प्रति आश्चर्य तो प्रकट किया गया है, पर किसी ने उन्हें यथार्थता से विपरीत ठहराया नहीं है। आमतौर से स्वार्थ सिद्धि के परामर्श ही भौतिक और आध्यात्मिक क्षेत्रों में अनुकूल समझे जाते और सहज ग्राह्य होते हैं, पर जिनमें लोकमंगल और नवनिर्माण के अप्रचलित सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया हो, ऐसे प्रतिपादनों का विरोध या उपहास ही होता है। आश्चर्य इस बात का है कि प्रचलन का विरोध होते हुए भी युगधर्म की व्याख्या को, नए विचारों को अब सामान्य बुद्धि द्वारा ही समझा और स्वीकारा जा रहा है।